हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो हम लोग जो है मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। आज की जितनी भी न्यूज़पेपर में आप सभी के काम की जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट है वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। आज हम लोग बात करेंगे यूपी टेट 2021 पर जो हाई कोर्ट का कल फैसला आया है कि यूपी टेट 2021 और यूपी टेट 2019 पे दो दो क्वेश्चन पे जो है यहाँ पर बच्चों को जो है बोनस मार्क्स दिया गया है। उसके बाद बहुत सारे सवाल भी हैं कि क्या सबको दिया गया है या सिर्फ याचिकाकर्ताओं को दिया गया है, तो इन पर भी हम लोग बात करेंगे। और यूपी टेट 2024 का विज्ञापन कब आएगा, इन पर भी हम लोग बात करने वाले हैं। KVS शिक्षक भर्ती का जो है विज्ञापन जारी किया गया है, क्योंकि आपको पता है कि इस समय कॉन्ट्रेक्चुअल बेस जितनी भी टीचर वैकेंसी है KVS में वो निकाले जा रहे हैं। धीरे धीरे एक एक दो दो जिले के जो है विज्ञापन आ रहे हैं। तो आज भी दो जिलों का विज्ञापन आया है, एक आपका गोंडा का है और एक लखनऊ का है। इनको भी हम लोग देखेंगे और साथ ही साथ यूपी में नई शिक्षक भर्ती को लेकर जो मांग चल रही है उस पर भी हम लोग बात करने वाले हैं। चलिए तो फिलहाल हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और हाँ, अगर आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। टेलीग्राम ग्रुप अगर आपने मेरा नहीं ज्वाइन किया तो उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, क्योंकि ये जितनी भी अपडेट हम यहाँ पर देते हैं वो सारी अपडेट आपको टेलीग्राम ग्रुप पर भी मिल जाएगी, सारी पीडीएफ्स मिल जाएंगी जो भी वैकेंसी की होगी। तो टेलीग्राम ग्रुप तो जरूर ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
चलेगा तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम लोग बात करने वाले हैं बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा यानी बीएड ENTRANCE EXAM की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि आपको चक्षु पब्लिकेशन की मिल जाएगी। आप यहां पर देख सकते हैं पूरी स्टडी गाइड बुक है, सिलेबस के अनुसार बनाया गया है, नवीनतम पैटर्न पर आपको ये जो है बुक देखने को मिल जाएगा। किससे कितने कितने नंबर आते हैं, सिलेबस क्या है, पैटर्न क्या है, वो सारी चीज़ें आपको इस बुक में देखने को मिल जाएंगी। और इसमें आपको प्रीवियस ईयर पेपर भी देखने को आपको मिल जाएगा और साथ ही साथ पूरी कंप्लीट गाइड है, यानी ये बुक पढ़ लेंगे तो आपका जो बीएड ENTRANCE EXAM है इससे बाहर आपका नहीं आने वाला है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप किसी भी अगर बुक स्टोर पर भी लेना चाहते हैं तो वहां से भी आप ले सकते हैं। साथ ही साथ आप लोगों को स्क्रीन पर यहाँ पर दो बुक इनकी और दिख रही है, अगर आपको चाहिए तो ये भी आप बुक जो है आप ले सकते हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप ले लीजिए इसको।
सबसे पहले यहाँ पर देखिए, कल हमने इस पर पूरा फुल वीडियो बनाया था जब इसका ऑर्डर आया था। फिलहाल यहाँ पर न्यूज़पेपर के माध्यम से भी बताया गया है कि टीटी 2021 व 2019 के अभ्यर्थियों को बड़ी राहत, 2021 के अभ्यर्थी याचियों को दो सवाल के ग्रेस मार्क्स देने और 2019 के अभ्यर्थियों याचियों को एक एक अंक देने का निर्देश दिया गया है। तो फिलहाल मैं बता दूं कि यहाँ पर सबको जो है यहाँ पर नंबर नहीं मिलेगा, सिर्फ जो याचिकाकर्ता थे जिन्होंने या, याचिका डाली थी उन्हीं लोगों को यहाँ पर जो है मिलेगा बोनस अंक। 2021 में दो अंक पर है और 2019 पर एक अंक पर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 2021 वाले में 230 जो है यहाँ पर याचिकाकर्ता थे जिनको दो अंक जो है मिले जाएंगे बोनस, और 2019 में 727 अभ्यर्थी थे जो याचिका डाले थे यानी याची थे, उनको एक अंक यहाँ पर दिए जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज आप यहाँ पर देख सकते हैं। और लिखा है कि कोर्ट ने अन्य सवालों को लेकर हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया, क्योंकि मैं आपको बता दूं टोटल पांच क्वेश्चन पर आपत्ति दी गई थी, जिस पर जो यहाँ पर हाई कोर्ट है उसने सिर्फ दो प्रश्नों पर बोनस दिया है, बाकी उन्होंने ये कहा कि हम सब पे हस्तक्षेप नहीं कर सकते हैं। इन्होंने कहा है कि कोर्ट ने कहा कि याचियों ने उत्तर कुंजी पर आपत्ति की है नहीं, इसके आधार पर विभेद नहीं किया जा सकता है। सभी याचियों को राहत पाने का अधिकार है। यह आदेश न्यायमूर्ति सौरभ श्याम शमशेरी ने टीटी 2021 के 230 अभ्यर्थी प्रगति अग्रवाल व 15 अन्य याचिकाओं में टीटी 2019 के 727 अभ्यर्थी अखिलेश व 14 अन्य याचियों को आंशिक मंजूर करते हुए दिया है। याचियों का कहना था कि मोहम्मद रिजवान केस में जिन सवालों को लेकर कोर्ट में गलती पाई गई थी और ग्रेस मार्क देने का आदेश हुआ था, उन्हीं सवालों को 2021 के परीक्षा में शामिल किया गया, इसलिए उन्हें भी वैसे ही राहत पाने का हक है। ठीक है, फिलहाल मैं ये पूरी न्यूज़ पेपर जो है अपने टेलीग्राम ग्रुप पर डाल देता हूं, आप लोग वहां से जाकर इनको आप रीड कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगली अपडेट देखते हैं। ये देखिए, ये है दरअसल पता है इस समय कि सभी जिलों में लगभग वॉक इन इंटरव्यू चल रहा है केंद्रीय विद्यालय को लेकर के, जो कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पर जो वैकेंसी होती है, अच्छी खासी सैलरी भी इसको दी जाती है। इसमें कोई एग्जाम नहीं होता है, सिर्फ आप लोगों को इंटरव्यू देना होता है, तो उसको लेकर के यहाँ पर विज्ञापन जारी किए जा रहे हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि साक्षात्कार के लिए यहाँ पर जारी कर दिया गया है। इंटरव्यू 9 फरवरी को होगा, ये गोंडा का है। ठीक है, तो मैं इसकी पूरा पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप पर डाल दूंगा, आप जाकर डाल क्या दूंगा, मैंने डाल दिया है ऑलरेडी, आप लोग जाकर उसको डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ऐसे ही आपको यहाँ पर लखनऊ वाला भी मिल जाएगा, लखनऊ का भी यहाँ पर देखने को मिल सकता है। इसका भी जो यहाँ पर इंटरव्यू है उसके लिए यहाँ बता दिया गया है कि साढ़े आठ बजे जो है, सॉरी ये बताया गया है कि केंद्रीय विद्यालय 2024-25 संविदा के आधार पर अंशकालिक अध्यापकों को नियोजित करने के लिए निम्न तिथियों में साक्षात्कार होना है। इच्छुक व योग्य, यानी कि यहाँ पर तिथि पूरी दे दी गई है। 6 फरवरी को इनका होगा साढ़े आठ से साढ़े दस बजे तक, वहीं पर पीजीटी के इतने को 7 फरवरी को होगा। ये सब आप पढ़ लेना, यहाँ से अपना अंदाजा लगाइए, पीडीएफ बहुत बड़ी है तो पीडीएफ पढ़ लेना, टेलीग्राम पे डाल दिया हमने। चलिए ये देखिए, ये वो बच्चे हैं जो लखनऊ में शिक्षक भर्ती की मांग कर रहे हैं यूपी में, चाहे वो प्राथमिक शिक्षक भर्ती हो, जूनियर की हो, सभी वैकेंसियों की मांग यहाँ पर छात्र कर रहे हैं, कई दिनों से मांग कर रहे हैं। कल ये लोग जो है जो निशातगंज एस सी आर टी है, वहां पर ये लोग जो है वहां पर मांग करने गए शिक्षक भर्ती की, लेकिन इन लोगों को प्रशासन के द्वारा इन लोगों को इको गार्डन में भेज दिया गया, जो कि लखनऊ का एक धरना स्थल है, वहां पर ये लोग गए हैं और अपनी बातों को वहां पर ये लोग रख रहे हैं। ठीक है, अब देखना ये होगा कि यूपी में शिक्षक भर्ती कब आ रही है। फिलहाल नए शिक्षा सेवा आयोग को लेकर के बहुत सारी यहाँ पर दिक्कतें हैं और नया शिक्षा सेवा आयोग का कंप्लीट नहीं हो रहा है काम, इसीलिए इसमें देरी भी हो रही है। अब डर ये है कि कहीं आचार संहिता ना लग जाए, और अगर आचार संहिता लग जाएगी तो जाहिर सी बात है हम लोगों को शिक्षक भर्ती देखने को नहीं मिल सकती है। अब एक सबसे बड़ा सवाल है यूपी टेट 2024 को लेकर के कि यूपी टेट 2024 कब आएगा। देखो एक बात तो बिल्कुल क्लियर है कि यूपी टेट 2024 आपका तभी आएगा जब आपकी शिक्षक भर्ती आने वाली होगी। और जो छात्र डरे हुए हैं कि मेरा यूपी टेट हम नहीं पास है, शिक्षक भर्ती आ जाएगी तो क्या होगा, पहले बात तो एक समझ लीजिए कि बिना यूपी टेट के शिक्षक भर्ती यूपी में नहीं आएगी, ये चीज मैं आपको बता दे रहा हूं, सुनिए इस चीज को पहले। तो यूपी टेट 2024 जब हो जाएगा उसके बाद ही शिक्षक भर्ती आएगी, और शिक्षक भर्ती आपको हो सकता है कि आचार संहिता यानी कि जो लोकसभा का चुनाव है इसके बाद आएगी। इसके पहले हम लोग सोच रहे थे कि लोकसभा के पहले हम लोग को भर्ती देखने को मिल सकती है, बट कहीं ना कहीं जिस हिसाब से यहाँ पर नए शिक्षा सेवा आयोग पर एकदम से ढिलाई चल रही है, मतलब कुछ काम ही नहीं हो रहा उस पर, उस हिसाब से तो हमें यही नहीं लग रहा है कि आचार संहिता से पहले ये अपना जो आपका शिक्षा सेवा आयोग है उसको बना पाएंगे। तो इसलिए यूपी टेट 2024 भी लेट ही लगेगा और जो आपका नई शिक्षक भर्ती है उसमें भी थोड़ा टाइम ही लगेगा, क्योंकि यहाँ पर जो सरकार है वो इस पर ध्यान ही नहीं दे रही शिक्षक भर्ती को लेकर के, ठीक है। तो ऐसे में यूपी टेट वाले जितने भी छात्र हैं वो परेशान ना हो, पहले यूपी टेट होगा उसके बाद ही जो है यहाँ पर शिक्षक भर्ती आएगी। और आप लोगों को बता दें कि यूपी टेट आपका अभी टाइम लगेगा, अभी यूपी टेट मेरे हिसाब से तो नहीं आएगा क्योंकि शिक्षा सेवा आयोग नहीं बना है, तब तक यूपी टेट 2024 नहीं आएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगली अपडेट है यहाँ पर कि अगर आप लोग अगर परीक्षा में आप धांधली करते हैं तो आप लोगों को 10 साल की सजा हो जाएगी। इसको लेकर के कानून बनाया गया है। प्रतियोगी परीक्षाओं में गड़बड़ी से निपटने के प्रावधान वाला लोक परीक्षा विधेयक 2024 लोकसभा में सोमवार को पेश किया गया। इसमें परीक्षाओं में अनियमितताओं से संबंधित अपराध के लिए 3 से 5 साल तक जेल और 10 लाख रुपए तक जुर्माना लगेगा। वहीं संगठित अपराध के मामले में 10 साल की जेल और 1 करोड़ रुपए का जुर्माना। मतलब अगर आप पकड़े गए या कोई आपने गलती की तो आपको 10 साल की जेल हो सकती है और 10 लाख रुपए का जुर्माना हो सकता है। मतलब आप सोच सकते हो कि ये बहुत बड़ी बात है यहाँ पर, ठीक है। कौन कौन सी परीक्षाओं को बताया गया है, तो जिसमें आपका यूपीएससी, एसएससी, आरआरबी, आईबीपीएस, केंद्र सरकार के विभागों और मंत्रालयों, उनसे संबंध अधीनस्थ कार्यालय में स्टाफ नियुक्ति, एनटीए और केंद्र सरकार द्वारा अधिसूचित अन्य प्राधिकरण की परीक्षाएं जो आएंगी, अगर आप उसमें नकल करते हैं तो आपको फिर बहुत लंबे समय तक आप जेल जा सकते हैं और बहुत अच्छा खासा आप लोगों को यहाँ पर जुर्माना भी देने को पड़ सकता है, ठीक है। तो ये थी आज की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। बाकी अगर ये सारी आपको अपडेट देखनी है तो उसके लिए आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, वहां पर मैं सारी अपडेट वहां पर भेज देता हूँ, ठीक है। ये रही अपडेट। जय हिंद, जय भारत।